क्या आप भी टैली सीखना चाहते हैं हाँ जरूर सीखें लेकिन क्या आप जानते हैं कि टैली अकाउंटिंग सॉफ्टर की इतनी डिमांड क्यों है एक्चुली टैली इस अकाउंटिंग सॉफ्टर की जरूरत होती है वैसे तो मार्केट में बहुत सारे अकाउंटिंग सॉफ्टर अवेलेबल हैं लेकिन टैली पर ही लोग सबसादा ट्रस्ट इसलिए करते हैं यानि फर्म चाहे होलसेलर हो रिटेलर हो डिस्टिब्यूटर हो या आपका मैनुफेक्ट्र हो टैली इस दा बैस फूर एवरीवर अब बात यह आती है कि क्या आप लोग टैली सीख सकते हैं हाँ बिल्कुर सीख सकते हैं लेकिन टैली स्पेशरी उन लोगों के लिए है जो कॉमर्स वेक्गराउंड हैं लाइक बीकॉम, एमकॉम, बीबीए, एमबीए, सीए, सीए, अगर इस तरह की कोई भी डिग्री आपने भी ले रखी है तो आप भी टैली बहुत आसानी से सीख सकते हैं लेकिन जो नॉन कॉमर्स इस्टिट हैं मैं उनके लिए यही कहूंगा क पहले वो अकाउंटिंग सीखें उसके बाद टैली सॉफ्टर सीखें वैसे तो अकाउंटिंग की बहुत सारी वीडियो हम भी बहुत जल्दी लेकर आएंगे आप हमारे चैनल पर लगातार बने रहना लेकिन आज हम डिसकस करेंगे कि टैली पर किस तरह से एक नई कंपनी क आप ओपन हो जाएगा और यहां आपको सबसे पहले स्टार्ट अप दिखाए देगा अगर आपने टैली का सॉफ्टर परचेस कर रखा है अपने बिजनिस को रण करने के लिए तो आप यहां पर उसकी जो एक्टिविशन की होगी वो आप यहां पर डाल सकते हैं और उसको सॉफ्टर को यहां से रण करा सकते हैं लेकिन अगर हमने लाइसेंसी वर्जन इसका नहीं ले रखा है हम इसको फ्री चलाना चाहते हैं तो हम यहां जाएंगे नीचे वर्क इन एजुकेशन को इस पर जाकर एंटर कराएंगे आप देखेंगे हमारा सॉफ्टर ओपन हो जा इधर यह टैली का वर्जन बताता है कि आप जो टैली चला रहे हो टैली डॉट यार्वी नाइन उसका कौन सा वर्जन चला रहे हो तो देखें इसमें सिरीज ए में रिलीज 6.0.2 में आपको बता रहा हूं लेकिन इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता आप रिलीज इसका चाहे कोई भी एडवांस या लोवर चला रहे हैं उससे कोई फरक नहीं पड़ता चोटी चोटी अपडेट होती है तो वो सब चीजें जो है जब माइने रखती हैं जब हमारे पास में लाइसेंस होता है तो चोटी चोटी अपडेट से यहां पर टैली सॉफ्टर पर कोई पर हास फरक नहीं बड़ता है तो क्योंकि हम टैली सुफ्टर चाहते हैं तो हमें क्या करना यहां पर सबसे पहले कंपनी को करता है नई कंपणी बनाने के लिए आपको सबसे पहले कंपनी पर जाना है तो आप दी data और यहां पर अन्टर लगाएंगे लेकिन देंखे इसमे का company creation form को गया रहे है company creation form के अंदर हम एक company की सारी वो information देते हैं जो उसकी personal information होती है जैसे कि name उसका mailing name उसका address country state pin code phone number mobile number and other information तो यह सब information हमें यहाँ पर देनी होती है इस location ठीक है लेकिन उससे पहले हम यह जान लेते हैं कि यहाँ पर जो आपका रहे हैं वो कहीं न कहीं किसी लोकेशन पर तो उसका backup होता होगा वह बैक आपको इस location पर मिले यानि अगर मैं इसको minimize कर लो तो देखें यहां जाएंगे हम दिस स्पीसी c drive, users, public, public के अंदर tally.rp9 और यहां data तो यह जो आपको यहां पूरा path दिया हुआ है वही path हमें यहां भी दिया हुआ है देखें उपर आ रहा है यानि अगर मैं कोई company अपनी यहां पर save करता हूँ बनाता हूँ तो वो मुझे इस location पर दिखाई देगा यानि के c drive के अंदर users के अंदर public के अंदर tally.rp9 में data के अंदर यहां पर एक backup दिखाई देगा Mailing Name dollar mailing name same आ रहा है आप same भी रख सकते हैं या अगर आप कर दे सकते हैं अलग भी दे सकते हैं कुछ नाम है इस तरह से कर सकते ईड्रेस जो भी आप देना चाहें company का जो भी mailing address है वो आप यहां डाल देंगे country किस country के अंदर है यह company वो country यहां जाएगी तो देखे और ब्रोर दिए हुई है लेकिन हमें यहां पर इंडिया आगे देंगे तो इंडिया जितने भी state होंगे वो सब यहां जाएंगे कि अभा में उसमें सिर्फ यूप्रेस करेंगे तो खेल के यहां पर व्तरब्रदु करें देख है कि यहां से अ접्रड़ी को सलेक्ट करेगे पुछे का financial year beginnings from आपको जो financial year है वो कब से start हो रहा है तो आप लोग सब लोग जारतर जानते होंगे कि जो financial year है वो first April से start होता है और 31st मार्स को close होता है तो हमें यहाँ पर जो है financial year की जो first date होती है वो डाल दी होती है माली जी हमने first April 2020 ले लिया तो हम 20 रखेंगे नीचे देखें यहाँ पर आ रहा है books beginning from books beginning from का मतलब भी यही है कि आपकी जो खाते हैं वो कब से start हो रहे हैं तो यहाँ भी आपको first April ही रखना है बहुत से लोग क्या करते हैं गलती कर वैटते हैं सोचते हैं कि यहाँ first April डल रहे हैं तो यहाँ नीचे जो है हमें 31st March डाल रहा है ऐसा नहीं है यह भी आपकी beginning date ही मांग रहा है कभी कभी पहले क्या होता था पॉर्णायटिक टाइम में बहुत से लोग अपने जो खाते मेंग्टेन करते थे वह जनवरी दूदिसंबर मेंग्टेन करते थे और बहुत से लोग दीपा वली टू दीपा वली मेंग्टेन करते थे तो वहां वो लोग जो बुक्स बेनी फ्रॉम जो डेट अलग होती थी माली जी कोई फर्स जनवरी से कर रहा है तो यहां फर्स जनवरी डाल देता था लेकिन अब ऐसा नहीं है अब आपको फाइनेशल एर के अकॉर्डिंगी चलना होता है जब से जी एस टी राग हो आए तो वह दे सकते हैं लेकिन यहां पासवर्ड इसले नहीं जालेंगे क्योंकि अगर हमने यहां पासवर्ड दे दिया तो वह डिफॉल्ट इस कंपनी के साथ सेव हो जाता है हम उसको बाद में डिलीट भी करना चाहें तो उसको डिलीट नहीं कर सकते है ठीक है और नहीं उस मोडिफाई कर सकते है तो इसलिए यहां आप लोग पासवर्ड नहीं डालना मेरी राय यह कि आप नीचे जाना यहां पर यूश सेक्योर्ड कंप्रोल पर और यहां से पासवर्ड देना आपको देखे यहां नो लिखावा है नो की जगा आपको उसको यस करना है यद्रेस क एंटर कराया आपसे पासवर्ट कुछेगा यहां पासवर्ड हम डालेंगे मालीजे वन तू थिरी दोबारा से ले लेते हैं वन टू थिरी देखे हमने क्योंकि एक इजी पासवर्ड दिया है तो इसलिए वो पासवर्ड की जो स्ट्रेंथ है वो वीक बता रहा है यानि कि वो यहां पर हमने वन टू थिरी पासवर्ड डाला एंटर कराया और आगे बढ़ गए इसके बाद वहम से पूछेगा यूज टैली ओडिट फीचर तो देखे टैली ओडिट फीचर यह थोड़ा एडवांस फंक्शन है इसको हम आगे क्लियर कराएंगे फिलाल अभी इसको हम और कंपनी क्रियेट होने के बाद आपसे फस्स ताइम यूजर नेम और पासवर्ड मांग रहा है यानि यह वही यूजर नेम है जो भी हम देखे आये थे पीछे यूजर नेम में हमने टाइप किया था आया इसी है स्मॉल लेटर में और पासवर्ड में हमने दिया था यह यहीं से अंतर यानि जब हम जब अंतर ऑट आपसे णक्ताइक है कि इतील देखे साथ में हम्हसर है जब हम जनन करता है इधर उपर आपका ये current period यानि कि जो हमारा financial year है वो यहां पर show करेगा हमारा financial year 1st April 2020 को start हो रहा है और 31st March 2021 को close होगा तो देखे क्योंकि अभी हमने foreign company बनाई है और कोई भी यहां पर ना किसी भी तरह का हमने आइटम बनाया है ना कोई laser बनाया है ना किसी भी तरह की general entry की है तो इसलिए अभी आपको date दे रहा है यहां पर 1st April क्योंकि अभी हमने यह company create की है तो आज वो दिन भी दिखा रहा है Wednesday और 1st April दिखा रहा है अगर हमें उसके अंदर कोई modification कोई changes करने है तो किस तरह से करेंगे देखे keyboard से आपको एक key press करनी है Alt F3 जैसे आप Alt F3 करेंगे तो यहां पर आपको यह अल्टर function मिलेगा अल्टर पर जाना है एंटर लगाना है एंटर लगाने के बाद एक बार और एंटर करना है तो यह वही company की detail आजाएगी जो आप company creation form में देखर आए थे लेकिन अब यहां पर company alteration के नाम से यह उपर दिखाई दे रहा है आपको एंटर कराएंगे अगर मन लीजे आपने उस time में address नहीं दिया था अगर आप address देना चाहते हैं तो आप कोई भी address इस तरह से दे सकते है ठीक है और उसके बाद एंटर एंटर करके आप इसको save करा देगे यह हमारी company save हो जाएगे दोबारा जब उसको खोल के देखेंगे त देखें यहां पर हमारा जो address है वो update हो चुपा है तो इस तरह से तो हम यहां पर address को update कर सकते हैं अब बात आती है delete करने की तो delete के लिए भी कुछ नहीं करना delete भी आपको यहीं से है डारेट जैसी आप यहां पर गएंटर पर दुबारा आप एंटर पर चले जाएगे एंट यह वाई प्रेस किया तो company हमारी डिलीट हो जाएगी और हमें company को delete नहीं करना तो हम n प्रेस कर सकते हैं n का मतलब no करने के लिए या keyboard से escape की यूज़ कर सकते हैं आपको मतलब हम इसको cancel करना चाहते हैं अभी delete नहीं करना चाहते हैं अब मैं आपको यह दिखाना चाहता हूँ कि जो company हमने create कर ली वो actually हमारी उस location पर पहुंची है नहीं जो मैं आपको बता रहा था यहां से आप minimize कर लीजे देखिए यहां पर यह folder मैंने minimize कर रहा था था देखिए यहां पर हमारी यह company create हो चुकी है आपको मैंने बताया था कि c drive के अंदर users और users और public tally.erp9 इंदर data डेटा में आपकी company बन चुकी है और इसका code है 10000 यहनी कि 10,000 अब आपकी जो आगे की company के code होंगे वो 100001, 100002, 100003, 100004 इस तरह से करके coding अपने आप चलती चले है यह जैसे आपको पसंद आया होगा मैंने आपको बहुत अच्छे सही समझा दिया किस तरह से company को create करना है किस तरह उसको modify करना है और किस तरह उसको delete करना है